Good morning student of class second. देखिए, आज हम हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी का चैप्टर सेकंड नन्ही चिड़िया पढ़ने जा रहे हैं। वैसे तो आप अपनी नानी व दादी से बहुत सी कहानियाँ सुनते हैं, पर आज हम एक नन्ही सी चिड़िया की कहानी पढ़ने जा रहे हैं, जिससे बगीचे के सभी पक्षी खुश रहते हैं। एक छोटी सी प्यारी सी नन्ही सी चिड़िया फुदकू थी। क्या नाम था चिड़िया का? फुदकू। सुबह सुबह वह फुदक फुदक कर बगीचे में चीं करती थी, यानी चिड़िया अपनी आवाज़ करती थी। वह कभी इस पेड़ पर तो कभी उस पेड़ पर जा बैठती, क्षण भर भी टिककर नहीं बैठती। क्षण भर यानी थोड़ी देर भी वह एक जगह नहीं बैठती। उसके भूरे पंख, छोटी सी चोंच और लाल लाल पंजे देखकर सभी फूल खुश हो जाते। यानी चिड़िया के पंख कैसे थे? भूरे पंख और छोटी सी चोंच और लाल लाल पंजे देखकर बगीचे के सभी पक्षी खुश हो जाते। गेंदा उसे देखते ही कह उठता। गेंदा कौन है? एक फूल का नाम है गेंदा। आओ मेरी फुदकू, दो चार घड़ी आराम कर लो, उछल कूद कर थक गई होगी। गेंदे का फूल क्या बोलता फुदकू को कि आओ मेरी फुदकू, दो चार घड़ी आराम कर लो, सारे दिन आप उछल कूद करती रहती हो तो थक जाती हो। अरे नहीं, चिड़िया क्या बोलती है फिर? अरे नहीं, मेरा तो यही काम है, अभी कई दोस्त हैं जगाने के लिए मेरा इंतज़ार कर रहे होंगे। कहते हुए वह आगे बढ़ जाती है। उसे देखते ही सब खूब खुश हो जाते हैं। यानी जब फुदकू बगीचे में जाती है तो अपनी आवाज़ चींची करती है तो बगीचे के सारे पक्षी जग जाते हैं। एक दिन सूरज निकले काफ़ी समय बीत गया, बगीचे में कोई चहल पहल नहीं थी। सभी अलसाई आँखों से फुदकू का इंतज़ार कर रहे थे, पर आज उसका कोई अता पता नहीं था। गुलाब ने हवा से पूछा, प्यारी पवन, क्या तुमने हमारी फुदकू को देखा? बगीचे में गुलाब का फूल था, उसने हवा से पूछा, क्या आपने हमारी प्यारी फुदकू यानी नन्ही चिड़िया को देखा? हाँ, आज वह अपने घोंसले में है, उसकी तबीयत ठीक नहीं है, पवन ने कहा। पवन ने क्या कहा कि आज वह आज उसकी तबीयत ठीक नहीं है। गेंदे ने उत्सुकता से पूछा, क्या हुआ फुदकू को? हवा ने बताया कि उसे ठंड लग गई। ठंड लग गई मतलब उसको सर्दी जुकाम हो गया। तभी खनकू खरगोश उछलता हुआ बगीचे में पहुँचा। तभी कौन आया? खनकू खरगोश। उसने लताओं से पूछा, क्या हुआ? तुम सब चुपचाप क्यों हो? लताओं, लता बेल होती है जो पेड़ों पे लगी होती हैं। उन्होंने लताओं से क्या पूछा कि आज आज आप सब चुपचाप क्यों हो? लताएँ बोली, हमारी फुदकू बीमार है, वह हमें जगा।